हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 15 मई और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 15 मई 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रिवीजन की बात करेंगे, कल का रिवीजन करेंगे। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि 12 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल जी की जयंती पर मनाते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 25 मई को फुटबॉल दिवस मनाए जाने की घोषणा की है। अब से ये 25 मई को प्रत्येक वर्ष मनाया जाएगा। दुबई ने दोस्तों क्रिएटर्स के लिए एक नया दीर्घकालिक दुबई गेमिंग वीजा लॉन्च किया है। दोहा डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा सिल्वर मेडल विजेता रहे और भारतीय किसान उर्वरक सहकारी यानी इफ्को के नए अध्यक्ष बने हैं दिलीप सांगनी। अरब सागर में शार्क और रेज से संबंधित अनुसंधान और प्रशिक्षण संरक्षण प्रयासों के लिए ओमान ने भारत के साथ समझौता किया है। नेपाल के एवरेस्ट मैन कौमी रीता शेरपा ने उनतीसवीं बार रिकॉर्ड माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। विश्व रिकॉर्ड इनके नाम है सबसे ज्यादा बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का। हेमंत खत्री को पीएसयू समर्पण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इदात सीसा नोंगरोंग ये मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनी है। और पंजाबी प्रसिद्ध पंजाबी कवि सुरजीत पातर का निधन हो गया है। ये पद्मश्री से सम्मानित थे। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे आपके, जिनका आपने किया है रिवीजन। अब हम लोग आज की करंट अफेयर की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो बिल्कुल फ्री पीडीएफ आपको mjt ऐप पर मिलेगी। फ्री में क्विज आपको mjt ऐप पर मिलेगी। तो क्विज और पीडीएफ दोनों ही प्राप्त किया करो। MJT app Google Play Store पर मिल जाएगा आपको। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर पहले रेलवे सिस्टम बनाए जाने की घोषणा की है? तो दोस्तों अभी हाल ही में नासा ने, नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, आप जानते हो, National Aeronautic and Space Administration, इसने घोषणा की है कि ये चंद्रमा पर पहला रेलवे सिस्टम बनाएंगे और ये रेलवे सिस्टम जो होगा ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए खास करके काम करेगा। शुरुआत में जहां भी बना है ट्रांसपोर्टेशन के लिए ही बना है। आप देखे थे भारत में भी जब चला था तो शुरुआत में ट्रांसपोर्टेशन के लिए, फिर यात्री भी, उसके बाद धीरे धीरे सब चलने लगा। तो नासा जो है ये प्लान कर रहा है कि डेवलप करे ये first railway system on moon, चंद्रमा पर, ठीक है ना। तो अभी आपको याद हो ये आर्टेमिस मिशन भी लॉन्च कर रहे हैं जो कि मानव मिशन है। हालांकि ये अभी मानव मिशन है, लेकिन अभी ये प्लान बना रहे हैं, योजना बना रहे हैं, उसकी घोषणा इन्होंने कर दी है। इन्होंने इसका नाम रखा है फ्लोट। फ्लोट मतलब फ्लेक्सिबल लेविएशन ऑन ट्रैक। तो ये बिना शक्ति वाले चुंबकीय रोबोट का उपयोग करेंगे, थ्री लेयर वाले लचीले फिल्म ट्रैक का, कुछ इस प्रकार से होगा। और ये ट्रेन इस पर ट्रेन टाइप की चलेगी। अब ऐसा नहीं है कि अपनी जितनी बड़ी भारी भरकम ट्रेन चलती है उतनी भारी भरकम चलेगी।
हाँ, छोटी मोटी ट्रे ट्राली टाइप की चलेगी जो ट्रांसपोर्टेशन का काम करेगी। मतलब चंद्रमा पर तो भेजना ही है आगे चल करके हम लोग को, मनुष्यों को, तो मनुष्य लोग जहां पर रहेंगे वहां पर संसाधनों को पहुंचाने में ये काम करेगी ट्रेन, ठीक है ना। तो ये फ्लोट सिस्टम होगा जिसका पूरा का पूरा प्लान, जिसकी पूरी पूरी योजना बना रहा है नासा। और ये कल्पना जैसे कि मैंने आपको बताया रोबोटिक परिवहन प्रणाली के लिए। क्लियर है ना। अब नासा के बारे में अगर आपको बात करें तो ये उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित हुआ था और इसके, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है और बिल नेल्सन जो हैं, बिल नेल्सन जो हैं इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है जी। सरकारी ये स्पेस एजेंसी है अमेरिका की। यहाँ पर कुछ और रिवीजन पॉइंट है नासा से रिलेटेड जो पिछले दिनों में जब चर्चे में आए थे। जापान ने नासा के साथ मिलकर दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह लॉन्च किया। नासा ने एक सौ सैंतीस प्रकाश वर्ष दूर रहने योग्य क्षेत्र में सुपर अर्थ खोजा था एक। नासा ने X fifty nine supersonic jet son of Concorde का अनावरण किया। नासा ने अराजकता के देवता गॉड ऑफ चॉस के नाम का क्षुद्र ग्रह अध्ययन करने के लिए मिशन शुरू किया था। इसके अलावा आईबीएम के साथ मिलकर what's on X dot A I नाम का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल लॉन्च किया है अंतरिक्ष के लिए। क्लियर है, ये नासा से रिलेटेड करंट अफेयर के पॉइंट थे। अगला, हाल ही में ईरान के चाबहार बंदरगाह को संचालित करने के लिए भारत ने कितने वर्षों का समझौता किया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों चाबहार पोर्ट को भारत 10 सालों के लिए लीज पर ले लिया है। 10 सालों के लिए ईरान के साथ समझौता हुआ है, यानी 10 सालों का ऑपरेशन भारत के द्वारा किया जाएगा ईरान के इस चाबहार पोर्ट का। ईरान का चाबहार पोर्ट है कहाँ पर, इसको आप जानेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, इस पर मैं वीडियो बनाने वाला था लेकिन अभी नहीं बन पाया है। आज हो सकता है इस पर बन जाए वीडियो, क्योंकि अमेरिका भी इसमें बीच में कूद गया है तो मामला और कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। फिलहाल आप देख लो यहाँ पर मैप में है कहाँ पर चाबहार पोर्ट। तो ये अपना प्यारा भारत है, यहाँ पर पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इधर है ईरान। तो ईरान में यहाँ पर है जो पोर्ट बंदरगाह, उसका नाम है चाबहार पोर्ट। यहाँ पर ग्वादर बंदरगाह है। ग्वादर बंदरगाह को काउंटर करने के लिए चाबहार पोर्ट जो है ये बनाया है भारत ने। दूसरी बात, पाकिस्तान को एक तरफ से काउंटर किया जा रहा है, क्योंकि देखो पहले हम लोग ना ट्रेड ऐसे करते थे, अगर अफगानिस्तान कुछ भेजना होता था तो पाकिस्तान के जरिए चला जाता था, लेकिन पाकिस्तान से रिलेशन खराब होने की वजह से अब ये रूट नहीं अपनाते हैं हम लोग। तो अफगानिस्तान कुछ भेजना हो या मिडल ईस्ट कुछ भेजना हो तो हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग इसका सहारा लेंगे। तो अब इसके मदद से, यानी चाबहार पोर्ट से मुंबई जाएगा चाबहार पोर्ट, चाबहार पोर्ट से अफगानिस्तान या उसके ऊपर अगर निकलना होगा तो वहां पर जाएगा। तो ये चाबहार पोर्ट जो है स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, चाबहार पोर्ट ग्वादर बंदर को गाह को कैसे काउंटर करेगा? देखो यहाँ पीओके से हो करके ना, पीओके से हो करके यहाँ पर एक कॉरिडोर बना रहा है चाइना, जिसका नाम है CPEC, China Pakistan economic corridor. तो ये पीओके से, इंडिया के पीओके से होकर गुजरता है।
इसी वजह से चाइना और नहीं चाहता है कि पीओके भारत ले। फिलहाल सीपीईसी के जरिए यहाँ पर ग्वादर बंदरगाह बंदरगाह को वो कनेक्ट करके चाइना इधर से निकलेगा और इधर से वो अपना जुड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग अगर यहाँ बगल में अपना डेरा बना लिए हैं तो कहीं ना कहीं तो फायदा होगा ही, चाइना को भी काउंटर करेंगे, पाकिस्तान को भी। तो ये सारी चीजें हैं, इसको हम लोग और अच्छे से डिटेल में समझेंगे आज की इस वीडियो में। फिलहाल ईरान का चाबहार बंदरगाह अब 10 साल के लिए भारत ऑपरेट करेगा। भारत में आईबी आईपीजीएल कंपनी है, इंडिया पोर्ट ग्लोबल लिमिटेड, उसके और ईरान के बंदरगाह और समुद्री संगठन यानी पीएमओ, इन दोनों कंपनी के बीच में ये दीर्घकालिक अनुबंध हुए। अब ऐसा मत सोचना कि 10 साल तक हुआ है तो फिर 10 साल बाद हम लोग छोड़ देंगे या फिर डील कैंसिल हो जाएगी। ये शुरुआत में जैसे कि कभी-कभी होता है ना कि एक एग्रीमेंट जो होता है साइन, तो शुरुआत में कम वर्षों के लिए किया जाता है कि उसका एक पायलट टाइप का देखें, प्रोटोटाइप देखें क्या इफेक्ट हो सकता है, कहीं ऐसा ना हो आगे चलकर रिलेशन खराब हो या कुछ भी हो जाए। तो इसलिए अभी 10 साल किया गया है, लेकिन मुझे पक्का पता है कि ये आगे भी बढ़ता रहेगा, कंटिन्यू होता रहेगा, क्योंकि भाई इतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा, ईरान को भी फायदा होगा और बाकी देशों को भी फायदा होगा। तो यहाँ पर ये बंदरगाह किसी और को तो ईरान नहीं देना चाहेगा। फिलहाल 2016 में औपचारिक समझौते के तहत हुआ था, लेकिन अभी बढ़िया तरीके से हुआ है, ठीक है जी। अमेरिका भी अब बीच में कूद गया है, अमेरिका इसमें भारत को चेतावनी दे रहा है। पूरा मामला क्या है इसको हम लोग आज आने वाली इस वीडियो में देखेंगे। अगला, मई 2024 में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? तो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स जो टाटा ग्रुप का ही एक हिस्सा है, इसके नए अध्यक्ष बनाए गए हैं दोस्तों एन चंद्रशेखरन। देखो नटराजन चंद्रशेखरन जी ये टाटा सन्स के, टाटा सन्स के या कहें टाटा ग्रुप के ये चेयरमैन हैं, और अब ये इसको भी देख रहे हैं, ठीक है ना। टाटा सन्स के ये चेयरमैन हैं और अब टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के भी अध्यक्ष बना दिए गए हैं, इसके भी चेयरमैन का काम देख रहे हैं। तो जब भी कोई भी टाटा ग्रुप का होता है जिसमें कोई पद खाली हो जाता है अध्यक्ष का, तो वो जो बाय डिफॉल्ट जो टाटा सन्स का जो अध्यक्ष होता है वही संभाल लेता है उसको भी। यहाँ पर भी ऐसे ही हुआ। देखो टाटा ग्रुप आजकल फोकस कर रहा है सेमीकंडक्टर ट्रेड पर, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर, क्योंकि आने वाला फ्यूचर सेमीकंडक्टर का ही है। तो यहाँ पर टाटा ग्रुप 14 बिलियन डॉलर का निवेश करने जा रहा है, तो ये बहुत बड़ी डील होने वाली है, बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो ऐसे में नटराजन चंद्रशेखरन को जिम्मेदारी दी गई है, जो इस टाइम पर मोस्ट ट्रस्टेड पर्सन है टाटा ग्रुप के। तो बनमाली अग्रवाल का ये स्थान लेंगे, मतलब इनकी जगह पर आएंगे, जो कई सालों से यहाँ पर हैं। देखो टाटा ग्रुप ना बहुत कम चेंजेस करने के लिए जाना जाता है। अभी मैं बात करूं टीसीएस की, टीसीएस में अभी तक जब से स्थापित हुई है उन्नीस सौ अड़सठ से अभी तक मात्र चार सीईओ बदले हैं, सोचो। तो और बहुत सारी कंपनियां आप देखते हो हर दो साल तीन साल में अपना सीईओ वगैरह बदल लेते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता। टाटा ग्रुप में काफी आ, कहते हैं ना बढ़िया से चेक करके परख के तब नियुक्त किया जाता है और उनको लंबा समय दिया जाता है, अच्छा खासा मौका भी दिया जाता है। ठीक है जी। फिलहाल नटराजन चंद्रशेखरन ये टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के होंगे चेयरपर्सन। यहाँ पर कुछ प्रमुख और नियुक्तियां हैं, रिवीजन करेंगे। दिलीप संघनी इफ्को के नए अध्यक्ष बने हैं, नए क्या दोबारा बने हैं। आर लक्ष्मीकांत राव आरबीआई के कार्यकारी निदेशक बने हैं। Are Shankar Raman L N T group के अध्यक्ष बने हैं। Rakesh Singh Paytm money limited के सीईओ बने हैं। हितेश सेठिया ये जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के एमडी सीईओ हैं। गीता सभरवाल को इंडोनेशिया में संयुक्त राष्ट्र का स्थानीय समन्वयक नियुक्त किया गया और प्रज्ञा मिश्रा को भारत में ओपन एआई का पहला सरकारी कर्मचारी नियुक्त किया गया। अगला, हाल ही में Sultan Azlan Shah hockey trophy किसने जीती? बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। Sultan Azlan Shah hockey trophy ये अक्सर पूछा जाता है और ये हॉकी का बहुत ही फेमस टूर्नामेंट होता है। इसको इस बार जीत लिया है जापान ने और जापान की पुरुष टीम ने अपने इतिहास में पहली बार ये जीता है। ठीक है ना, ध्यान रखना, पहली बार जापान ने ये जीता हुआ है Sultan Azlan Shah hockey tournament. इस बार का ये तीसवा संस्करण था संस्करण था और ये मलेशिया में होता है। ध्यान रखना, ये आयोजन हमेशा मलेशिया में ही होगा। तो मलेशिया के इपोह में अभी 11 मई को इसका फाइनल खेला गया और तीसरा इसका संस्करण था। जापान की टीम ने पेनाल्टी शूटआउट के जरिए पाकिस्तान को हराया, क्योंकि शुरुआत में मैच बराबर हो गया था, फिर पेनाल्टी शूटआउट के जरिए डिसाइड हुआ। अच्छा, भारत कहाँ था? भारत इस टूर्नामेंट से बाहर था। हालांकि भारत ने पांच बार ये ट्रॉफी जीती हुई है, उन्नीस सौ पचासी, इक्यानवे, पंचानवे, दो हज़ार नौ और दो हज़ार दस। तो भारत इस बार नहीं जीता कुछ, लेकिन भारत पांच बार विजेता रह चुका है। क्लियर है? आगे यहाँ पर जापान से रिलेटेड कुछ पॉइंट देख लेते हैं करंट अफेयर के, फिर आपको मैप में दिखाऊंगा जापान कहाँ पर है। Sultan Azlan Shah hockey trophy जो है इसको जीता है। एएफसी अंडर 23 एशियाई कप जीता है जापान ने। अमेरिका, जापान और फिलीपींस की अभी त्रिपक्षीय बैठक हुई वाशिंगटन डीसी अमेरिका में, व्हाइट हाउस में। अमेरिका और जापान आर्टेमिस मिशन के तहत जापानी अंतरिक्ष यात्री को भेज रहे हैं चंद्रमा पर। भारत के पर्यटकों के लिए ई वीजा की शुरुआत की है जापान ने और भारत में नौ परियोजनाओं के लिए 12,800 करोड़ रुपए का कर्ज भी देने की घोषणा की है जापान ने। अब देखते हैं जापान वर्ल्ड मैप में कहां पर है। तो वर्ल्ड मैप में आप देखोगे जिससे ये रहा अपना प्यारा भारत, यहां से आप आओगे इधर ईस्ट साइड, तो ईस्ट साइड आओगे, पूर्व साइड आओगे तो ये एक देश दिखेगा जापान, ठीक है ना, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बगल में, चाइना के ईस्ट में। तो ये है जापान, टोक्यो इसकी राजधानी होती है, जहां पर अभी 2020 का ओलंपिक खेल हुआ था। तो जापान की राजधानी टोक्यो हो गई और फुमियो किशिदा इसके प्रधानमंत्री हैं और ये यहाँ की मुद्रा होती है।
अच्छा, एक चीज और याद रखना, अभी मैंने किस देश की बात की थी? ईरान की। ईरान देख लो फिर से, तो पाकिस्तान को क्रॉस करोगे तो ये है ईरान, यहाँ पर ग्वादर बंदरगाह है, ये रहा ग्वादर बंदरगाह, और ये है चाबहार पोर्ट, ठीक है ना। तो दोनों देखो बहुत ही करीब करीब है। ओके, चलिए फिलहाल लौटते हैं क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले पुरुष पहलवान कौन बने भारतीय? तो दोस्तों ये बन गए हैं कौन? अमन सहरावत। ये पहले भारतीय पुरुष पहलवान बन गए हैं जो पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। क्वालिफाई मतलब कि अब एलिजिबल है, ठीक है ना। तो एक्चुअली में कुछ पॉइंट्स होते हैं और बहुत सारी क्राइटेरिया होते हैं, अलग अलग गेम के लिए अलग अलग चीज़ें होती हैं, डिसाइड की जाती हैं, जिसके बाद ये स्टेटस मिलता है कि चलो आप क्वालिफाइड हो, आप अब ओलंपिक में भी अपना प्रदर्शन कर सकते हो। तो ऐसे ही ये पहलवान है भारत के और इन्होंने अभी क्वालिफाई किया हुआ है, ठीक है ना। इस्तानबुल 2024 में इन्होंने रेसलिंग चैंपियनशिप में अभी सेमीफाइनल जीता, तो वहां पर इसलिए क्वालिफाई कर लिया है इन्होंने, ठीक है जी। तो तुर्की के इस्तानबुल, तुर्की की राजधानी होती है, तो वहां पर इन्होंने कुश्ती ओलंपिक क्वालिफायर में सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल में पेरिस का कोटा हासिल किया। ये हरियाणा के रहने वाले हैं, भारत के फ्री स्टाइल पहलवान हैं। और अगर आपको याद हो तो अभी बजरंग पूनिया के बारे में मैंने आपको बताया था। बजरंग पूनिया जो है इन पर बैन लगा हुआ है, आ, मतलब कहें कि सैंक्शंस लगे हुए हैं 31 दिसंबर 2024 तक। तो इसका मतलब है कि पेरिस ओलंपिक तो निकल ही जाएगा हाथ से। फिलहाल पेरिस ओलंपिक तैंतीसवां ओलंपिक खेल होने वाला है पेरिस में, फ्रांस में, और 2024 में होगा, यानी इसी साल होगा ये। क्लियर है? देखो रिवीजन बहुत ज़्यादा जरूरी है और आपके रिवीजन कराने के लिए ही यहाँ पर डेली 50 क्वेश्चन की एक सीरीज चलाई जा रही है जो 500 क्वेश्चन तक चलेगी। इन 500 क्वेश्चन के जरिए हम लोग जनवरी से लेकर के मई तक का रिवीजन कर रहे हैं। ये लाइव क्लास होती है और डेली होती है 6 पीएम पर, तो आप लोग सब लोग जुड़ा कीजिए। दो एपिसोड हो चुके हैं, मात्र 10 एपिसोड होंगे और 10 एपिसोड के जरिए हम लोग 500 क्वेश्चन तैयार करेंगे। तो 6 पीएम पर जुड़िए सभी लोग लाइव इसी चैनल पर। दो एपिसोड हो गए हैं, जो हो गए हैं उनको भी देखना है, आगे जो होने वाले हैं उनको भी आकर के देखना है आपको, ठीक है ना। तो दो एपिसोड का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, या फिर आप सिंपली चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, वहां पर ढूंढ करके उसको देख लेना। बहुत इंपॉर्टेंट है, जनवरी से आपका रिवीजन शानदार तरीके से कराया जा रहा है। अगला, वित्तीय वर्ष 2024 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन बना? तो दोस्तों सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर एक बार फिर से बन गया है चाइना। अगर आपको याद हो तो अभी बीच में अमेरिका ने चाइना को पीछे कर दिया था, तो इंडिया अमेरिका का ट्रेड हो गया था सबसे बड़ा, लेकिन अब फिर से चाइना ने इंडिया से ज्यादा ट्रेड किया और उसके बाद फिर इंडिया और चाइना का ट्रेड यूएस को पीछे कर दिया। China overtake US to become India top trading partner in financial year 2024।
तो यहाँ पर 118.4 बिलियन का हुआ है भारत और चाइना के बीच में पार्टनरशिप, ट्रेड पार्टनरशिप, और वहीं यूएस और इंडिया के बीच में 118.3 बिलियन का, यानी कि समझो अंतर 0.1 बिलियन डॉलर का ही है। लेकिन एक पार, प्रकार से पार तो कर दिया चाइना ने, वो भी दूसरी बार। मतलब यूएस से अपने ट्रेड अच्छे तो हुए थे बीच में, लेकिन बहुत ज्यादा समय तक नहीं रह पाया, चाइना से फिर से बढ़ गया है। भाई चाइना चीज ही ऐसी है, इतने सारे प्रोडक्ट, इतने सारे प्रकार के टाइप्स ये इंडियन मार्केट में उतार दिया है कि बहुत सारी चीज़ों पर हम लोग डिपेंडेंट ही हैं। फिलहाल चीन को भारत का निर्यात 8.7% बढ़कर 16.67 बिलियन डॉलर है और टोटल ट्रेड 118.4 बिलियन डॉलर का हो रहा है। ये वित्तीय वर्ष 2023-24 की बात है, सिर्फ एक साल की, ठीक है ना। और अमेरिका के बीच में जैसे कि मैंने आपको बताया 118.3 बिलियन डॉलर, लेकिन अमेरिका से आयात भी 40.78 बिलियन डॉलर का हो गया है। आगे ये सारी डिटेल्स इंग्लिश में भी है, तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला, हाल ही में भारतीय साहित्य की किस रचना को यूनेस्को की memory of the world Asia Pacific regional register में शामिल किया गया? तो दोस्तों रामचरितमानस, पंचतंत्र और सहृदय लोक लोकन, इन तीनों को, इन सभी को यूनेस्को की memory of the world Asia Pacific regional register में शामिल किया गया है। ये तीनों ही समझ लो अपने अपने समय के, अपने अपने टाइम के बहुत महान रचना रही और आज तक हम लोग सब लोग बड़े सम्मान की दृष्टि से इन चीज़ों को पढ़ते हैं। इनसे भारतीय साहित्य संस्कृति ये पता चलता है कितना गहराई है इसमें। इसके अलावा देश के नैतिक जो जीवन है उसमें भी इनका बड़ा रोल रहता है। जैसे आप देखो रामचरितमानस, ये पुस्तक मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान के ऊपर है और उनकी पूरा जीवन कथा बताती है, गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है। पंचतंत्र, पंचतंत्र के लेखक है, इसको कर लीजिएगा, पंचतंत्र के लेखक हैं आचार्य विष्णु शर्मा जी, बचपन से ही आप लोग पढ़ते आ रहे हो। सहृदय लोक लोकन के लेखक पंडित आचार्य आनंदवर्धन जी हैं। तो ये तीनों किताब को जो है यूनेस्को की memory of the world Asia Pacific regional register में शामिल किया गया है, ठीक है ना। यूनेस्को तो आप जानते हो, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, clear. इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1945 में, पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है और आंद्रे अजोले इसके अध्यक्ष हैं, आंद्रे अजोले इसके अध्यक्ष हैं। अच्छा, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात करें तो 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो हैं ये आज के टाइम पर यूनेस्को में हैं। और इस 42 में इकतालीसवां और बयालीसवां याद रखिएगा, इकतालीसवां जो है ये शांति निकेतन को शामिल किया गया था, शांति निकेतन को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में भारत से किया गया था शामिल। और बयालीसवां जो है ये होयसला मंदिरों को, होयसला मंदिर कर्नाटक में है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में कहां पर आयोजित विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी में भारत ने अपना पहला मंडप स्थापित किया? तो विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन ये नीदरलैंड में हो रहा है और यहां पर भारत ने अपना पहला भारत मंडप स्थापित किया है। मतलब समझ लो एक होता नहीं कि जैसे कोई मेला लगता है तो उसमें अपना स्टॉल लगता है, ऐसे ही यहाँ पर भी है। तो वर्ल्ड हाइड्रोजन समिट होने वाली है और यहाँ पर इंडिया ने अपना सेटअप किया है, अपना खुद का पवेलियन। ठीक है, तो यहाँ पर भूपेंद्र सिंह भल्ला जी जो कि नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के सचिव हैं, इन्होंने अपना इस पवेलियन जो है इसका उद्घाटन किया है। तो ये रॉटरडम नीदरलैंड में हो रहा है, ये बात याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन है ये। ये पूछा जाएगा आपसे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये लाइन याद रखना, डायरेक्टली पूछा जाएगा कि इसका आयोजन कहाँ हुआ। तो रॉटरडम नीदरलैंड में 13 से 15 मई तक हुआ। इसमें दुनिया भर से 15,000 प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं और नवीनीकरण ऊर्जा में कैसे हाइड्रोजन की सहभागिता बढ़ाई जा सकती है, क्योंकि हाइड्रोजन जो है फ्यूचर फ्यूल है और इसी पर अब आप बातचीत हो रही है क्योंकि ये जीरो कार्बन एमिशन करता है और ईंधन के रूप में अब बड़े देश इसका यूज में ला रहे हैं। तो इसमें भारत ने भी अपनी हिस्सेदारी दर्ज कराई है। अगला देखते हैं, हाल ही में किसको कनाडा के प्रतिष्ठित मैकगिल विश्वविद्यालय द्वारा या कहें मैकगिल यूनिवर्सिटी के द्वारा मानद डॉक्टरेट की सम्मानित किया गया? तो कनाडा की बहुत ही फेमस यूनिवर्सिटी है मैकगिल यूनिवर्सिटी, इससे इसके मानद डॉक्टरेट से सम्मानित किया गया है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन जी को। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन का नाम आपने जरूर सुना होगा, ये मोस्ट रिसेंटली WHO की चीफ साइंटिस्ट रह चुकी हैं और इनको अभी हाल ही में कनाडा के मैकगिल यूनिवर्सिटी से के मानद डॉक्टरेट से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों ये संक्रामक रोगों में भी विश्व स्तर पर बहुत ज़्यादा फेमस लीडर रही हैं। ये 2017 में WHO की उप महानिदेशक थी, फिर आगे चल करके पहली मुख्य वैज्ञानिक बनी, पहली चीफ साइंटिस्ट भी बनी, इसके रूप में भी इन्होंने काम किया। कोविड के दौरान भी इनकी अहम भूमिका रही WHO में। तो डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन को सम्मानित किया गया है। क्लियर है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी जी का निधन हो गया? तो देखो, सुशील कुमार मोदी एक बहुत ही जाना माना चेहरा थे और बिहार की राजनीति में बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके थे और भारत की जो चार प्रमुख सदन होती हैं ना, उन सभी सदन में ये रह चुके थे, मतलब एज ए मेंबर। जैसे विधान परिषद होता है राज्यों का, विधानसभा होती है राज्यों की, इसके अलावा संसद में आप देखते हो राज्यसभा है और लोकसभा है, तो ये चारों में समय समय पर रह चुके थे। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। हालांकि कैंसर से ये पीड़ित थे, बहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है।
ये बीजेपी पार्टी से थे, बीजेपी के सीनियर लीडर भी थे और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री भी थे। 2005 में ये बिहार के पहले बार उप मुख्यमंत्री बने, बिहार के चौथे उप मुख्यमंत्री के रूप में काम किया। इन्होंने ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भामा शाह का उपनाम दिया था। हालांकि अब नीतीश कुमार का कुछ और भी उपनाम है। फिलहाल चार विधायी सदनों में ये रह चुके हैं, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद के सदस्य रह चुके हैं समय समय पर। तो ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे आज के दिन से। आई होप आपका ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव साबित होगा आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, यहाँ तक देखते हुए आए हो, तो लाइक जरूर करने करके जाना दोस्त, लाइक जाना करके और एक कमेंट कर देना, शेयर कर देना अगर हो सकेगा तो। और इसके अलावा अगर आप हमारी ई बुक लेना चाहते हैं तो ई बुक के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हर प्रकार की ई बुक अवेलेबल है यहाँ पर हर एक महीने की, तो आप यहाँ पर इस नंबर पर व्हाट्सएप करके प्राप्त कर सकते हैं मात्र बीस रुपए पर मंथ वाली ई बुक में। कल मैंने आपसे पूछा था क्वेश्चन कि 11 मई 2024 को मनाए गए विश्व प्रवासी पक्षी दिवस की थीम क्या थी, तो इंसेक्ट थी, थी। और सुप्रीम कोर्ट ने किन शर्तों के साथ केजरीवाल को छोड़ा है, तो सुप्रीम कोर्ट इन तीनों शर्तों के जरिए, इन सर, तीनों शर्तों के साथ केजरीवाल को छोड़ा हुआ है। आज आपके लिए क्या क्वेश्चन, आज आपको बताना है फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इसके अलावा माउंट एवरेस्ट को अन्य किस नाम से जाना जाता है, खास करके चाइना और नेपाल वगैरह में। तो बताइएगा इन दोनों क्वेश्चन के आंसर को। मैं मिलूंगा आपसे अगले दिन के वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।